तो आज हम बनाने वाले हैं super healthy chocolate nutty laddu की रेसिपी, जो कि सुपर यम है और झटपट बन जाते हैं within ten to twelve minutes. चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, एकदम लो पर रखेंगे और एक पैन या कढ़ाई बर्तन रख लेंगे। तीन बड़े चम्मच जितना आलमंड लेंगे और साथ ही में दो बड़े चम्मच इतना वॉलनट और तीन से चार चम्मच इतना जो है बड़े चम्मच के नाप से या मुट्ठी के नाप से आप काजू ले लीजिए और एक से डेढ़ चम्मच जितना जो है मैंने पिस्ता ले लिया है। चारों जो नटी वाले ड्राई फ्रूट होते हैं वो लेने हैं हमें। इसके अलावा आप और कुछ भी ले सकते हैं, बाकी सॉफ्ट वाले नहीं लेना जैसे किशमिश या और कोई। इन्हें हमें तीन से चार मिनट तक एकदम लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट कर लेना है। इसके बाद इन्हें अलग एक बर्तन में निकाल लेना है और ठंडा हो जाने के लिए छोड़ देना है। अब सेम बर्तन में लो फ्लेम पे मैं यहाँ पे डेट्स डाल रही हूँ, तो लगभग दस से बारह डेट्स डाल रही हूँ। जितनी क्वांटिटी हमारे ड्राई फ्रूट्स की है उतनी ही क्वांटिटी ये ड्राई डेट्स की रखनी है। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी कम रखी है क्योंकि मुझे जो स्वीट वाला मीठा वाला टेस्ट था वो कम चाहिए था, इसीलिए। तो इसे भी लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक जो है इस तरीके से मैश होने तक, सॉफ्ट होने तक कुक कर लिया हल्का सा, जिससे कि ये और बढ़िया तरीके से मैश हो जाएगा। तो इसे निकाल करके अलग ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे हम। अब हमारे ड्राई फ्रूट जो हैं वो ठंडे हो गए हैं, तो ब्लेंडर जार लेंगे, उसमें सारे ड्राई फ्रूट डाल देंगे हम। और इसके बाद ढक्कन लगा करके पल्स में हमें एक एक दो दो सेकंड करके इसे तीन से चार बार चलाना है, या फिर अपने हिसाब से जैसे आप ज़्यादा पीसना चाहें या दरदरा रखना चाहें उस हिसाब से इसे पीस लीजिए, क्योंकि हम इसे नटी बनाने वाले हैं तो थोड़े बड़े पीस जो हैं ड्राई फ्रूट के रहना ज़रूरी है। ये पीस करके रेडी हो गया है। सारे ड्राई फ्रूट को मैंने एक बोल में निकाल लिया है। कुछ जो है बादाम के पीसेस नहीं पिसे हैं अभी, तो इन्हें मैं निकाल करके चाकू से छोटा छोटा कट करके यहीं पर डाल दूँगी। अब हमारी डेट जो है वो भी थोड़ी ठंडी हो गई है, तो सेम ब्लेंडर जार में इसे डालेंगे और पल्स मोड में दो दो सेकंड करके एक से दो बार चलाएंगे बिल्कुल हल्का सा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कोको पाउडर। तो मैं ये वाला कोको पाउडर ले रही हूँ जो कि अनस्वीटन है। आप कोई भी कोको पाउडर ले सकते हैं, यूजुअली यही ज़्यादातर मिलता है। तो इसके लगभग मान लीजिए मैंने तीन छोटे चम्मच जितना डाल दिया है। चॉकलेट का फ्लेवर जितना आप जैसा चाहें उतना डाल सकते हैं, अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। साथ ही में मैं वनीला एसेंस ले रही हूँ, तो इसकी भी कुछ बूंदें हम यहाँ पे डल डाल देंगे, लगभग आधा चम्मच जितना, आठ से दस बूंदें कहें इतना मैंने ये डाल दिया है, जिससे कि बहुत ही बढ़िया इसमें खुशबू आएगी। और ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें या फिर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को एक बार फिर से मैंने यहाँ पे ब्लेंड कर लिया है और अब हम ड्राई फ्रूट्स में जो है इसे भी डाल देंगे। यदि आपको डेट्स की क्वांटिटी कम लगे तो आप बढ़ा सकते हैं।
इसे जो है मिक्स कर लेना है बढ़िया तरीके से हाथों से। तो ये देखिए, यदि डेट्स की क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो ये ज़्यादा मीठे लगेंगे, ज़्यादा इजीली मिक्स हो जाएंगे, मैश हो जाएंगे और लड्डू भी इजीली बन जाएंगे। आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे इस तरीके से जो है मैंने पहले इसे बढ़िया तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसके बाद हाथों में मैंने घी लगाया है, बिल्कुल हल्का सा दो बूंद जितना घी लगाना है ताकि ये हाथों में ज़्यादा चिपके नहीं और लड्डू जो है इजीली बाइंड हो जाए। देखिए इस तरीके से जो है लड्डू बनाना स्टार्ट कर दिया है मैंने। छोटे छोटे लड्डू हमें बना लेने हैं। पोर्शन के लिए आप किसी चम्मच का यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसी तरीके से अपने हिसाब से बना लिए हैं। काफ़ी टेस्टी लड्डू होते हैं और बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है इन्हें देखकर। मतलब एक आप खा लेंगे तो आपका मन करेगा कि दूसरा भी ज़रूर खाएं। तो सेम इसी तरीके से बाकी के लड्डू भी हम बना लेंगे। तो ये जो है आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं, कम क्वांटिटी में, अपने टेस्ट के हिसाब से जितना आपको खाना है। पाँच से सात दिन आप इन्हें एयर टाइट कंटेनर में रख करके स्टोर कर सकते हैं। तो ये इतना नीचे बच गया, इसका लड्डू बाइंड नहीं होगा, तो इसे चम्मच से ऐसे ही खा लेंगे। यहाँ पे हमारे लड्डू बन करके रेडी हो गए हैं। कटे हुए पिस्ता से जो है मैंने इसे थोड़ा सा गार्निश किया है। बहुत ही यम बने हैं। आप एक बार इस सुपर हेल्दी लड्डू की रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching this video.